कल दोस्तों 22 सितंबर को 12,460 शिक्षक भर्ती में होने वाली सुनवाई को लेकर सभी लेटेस्ट अपडेट आ चुकी हैं। तो इस वीडियो में पूरी बात हम आपको बताएंगे कि कल क्या-क्या, कितने बजे, कितने नंबर पर क्या-क्या चीज़ें होंगी। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। वीडियो को लाइक और अभी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि इस भर्ती की हर एक लेटेस्ट अपडेट आप पा सकें। सबसे पहले दोस्तों 20 तारीख को जो सुनवाई हुई थी उसका कोर्ट ऑर्डर देख लीजिए, वो भी आ चुका है। देखिए यहाँ पर बताया गया है कि arguments could not be concluded, यानी कि अभी सुनवाई पूरी नहीं हुई है, इसलिए मामले को कल के लिए लगाया जा रहा है, जो कि आज यहाँ पर मामला इस पर सुना गया था। ठीक है, अब दोस्तों बात करते हैं कल की। तो कल देखिए क्या है, 22 सितंबर, कोर्ट नंबर 1, मसूदी सर और ओम प्रकाश शुक्ला सर की ये बेंच है, जिसमें ये फ्रेश केस हैं। सबसे पहले आज केवल दो फ्रेश केस थे, लेकिन कल देखिए पांच फ्रेश केस हैं। तो पहले पांच फ्रेश केस ये सुने जाएंगे। उसके बाद दोस्तों नंबर आएगा एडिशनल का। ठीक है, एडिशनल देखिए 22 तारीख की लिस्ट है, कोर्ट नंबर 1 की, माननीय मसूदी सर, माननीय ओम प्रकाश शुक्ला सर की। तीन सौ उनसठ नंबर पहला मामला यहाँ पर लगा है फॉर एडमिशन। ठीक है, केवल ये फॉर एडमिशन के लिए लगा है। और तीन सौ उनसठ के बाद 360 नंबर, यानी कि दूसरे नंबर पर मामला लगा है Mohit Kumar Dwivedi for final disposal. ठीक, तो पहले पांच फ्रेश केस सुने जाएंगे। ठीक, उसके बाद एक एडिशनल का केस सुना जाएगा, उसके बाद 12,460 का दूसरे नंबर पर सुना जाएगा, यानी कि छः सातवें नंबर पर मामले की सुनवाई होगी कल, जिसमें चांसेस हैं कि 12 बजे के आसपास मामले की सुनवाई शुरू हो जाएगी। अगर ज़्यादा लेट नहीं हुआ फ्रेश केस में तो 12 बजे के आसपास मामला सुना जाना शुरू हो जाएगा। अब दोस्तों देखिए, आज दो लंच के बाद मामले पर बिल्कुल भी सुनवाई नहीं हो पाई, क्योंकि सीजे साहब की होने की वजह से बेंच में परिवर्तन हुआ, इससे काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ। अगर ऐसा ना होता तो आज लगभग जीरो वेटिंग का, सरकार का, सबका मामला खत्म हो जाता, केवल इक्यावन का बचता जो कि कल, अ, फाइनल हो जाता और कल ऑर्डर रिजर्व हो जाता। लेकिन अब बहुत कम चांसेस हैं जो कॉल का ऑर्डर रिजर्व हो, लेकिन चांसेस अभी भी हैं, 90% अब चांसेस हैं कि कल मामला रिजर्व हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि केवल जीरो वेटिंग के अधिवक्ता को अपना पक्ष रखना है। अगर बारह बारह बजे मामला शुरू होगा तो लगभग आधे घंटे वो पक्ष रखेंगे, बहुत ज़्यादा पौन घंटे रखेंगे। उसके बाद डबल एजी सर बहस करेंगे, बहुत कम बहस करते हैं वो, लगभग आधे घंटे की ही बहस करते हैं। पिछली सुनवाई में सिंगल बेंच में आपने देखा था। ठीक, तो उनके बाद तुरंत इक्यावन जनपद को लगभग दो से ढाई घंटे का समय मिलेगा, तो हो सकता है कि कल मामला रिजर्व हो जाए। नहीं होता है तो फिर मंडे को फाइनली सौ फीसदी मामला रिजर्व हो जाएगा, क्योंकि शनिवार और रविवार अब कोर्ट बंद रहेगी। ठीक है, तो अंतिम है कि मंडे को मामला रिजर्व हो जाएगा। लेकिन दोस्तों हम इस पर एक और बड़ी अपडेट लेकर आए हैं। अ, देखिए, हो सकता है, मैंने कल भी आपको संकेत दिए थे कि लंच के बाद कोर्ट में बदलाव देखने को मिल सकता है, और कल के लिए भी यही संकेत है कि जो मसूदी सर की बेंच है वो 3:30 पर हो सकता है कि इस मामले को न सुने, तीन तीस पर उनकी कोई अंश अन्य जो बेंच है वो डिसाइड है, जिस पर उन्होंने पहले से किसी मामले को कंफर्म करके रखा है ऑर्डर देने के लिए, शायद किसी अन्य चीज़ के लिए। तो हो सकता है कि तीन तीस के बाद वो हो सकता है कि मामले पर सुनवाई ना करें। ये चांसेस हैं, अभी हम इस पर कंफर्म नहीं कह सकते, क्योंकि जो संबंधित नोटिस होती है दोस्तों वो तुरंत तत्काल कल ही देखने को मिलती है, जैसे आज दोपहर बाद देखने को मिली है। लेकिन हम यहाँ पर संभावना आपको बता रहे हैं, कल भी मैंने बताई थी, देखिए वो सही साबित हुई। तो वही चीज़ें हो सकती है, अगर ऐसा होता है तो भी मंडे को मामला डिसाइड हो जाएगा, नहीं होता है तब भी जो है चांसेस रहेंगे कल ही मामला डिसाइड हो जाए, नहीं तो सोमवार को मामला हंड्रेड परसेंट डिसाइड हो जाएगा। क्योंकि दोस्तों जो jero janpad के चयनित यानी कि मोहित कुमार द्विवेदी का वो पूरा मामला पूरी तरह से बहस उनकी पूरी हो चुकी है। तो अब मामला लगभग लगभग सेवेंटी फीसदी तक डिसाइड हो चुका है। जो मेन जिसकी अपील होती है उसको जज साहब ज़्यादा समय देते हैं, क्योंकि उनको समस्या है, वो अपील लेकर आए तो उनको समय ज़्यादा दिया जाता है। अब थोड़ा सरकार को समय दिया जाएगा, इक्यावन अधिवक्ताओं को भी समय मिलेगा। ठीक है, तो तीस फीसदी मामला लगभग बचा है। उम्मीद करते हैं कि कल मामला रिजर्व हो जाए। अगर कल रिजर्व होता है तो अक्टूबर लास्ट से पहले ही ऑर्डर देखने को मिल जाएगा। बाकी कल सुबह वीडियो के माध्यम से और विस्तार अपडेट आपको हम दे देंगे कल की सुनवाई को लेकर। आज तक की यही अपडेट थी, उम्मीद है आपको समझ में आई होगी, पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।